प्रिया तो आज मैं आपके लेकी आई हूँ फ्लोटिंग कैंडल और सबसे अच्छा ऑप्शन है आपके पास कि आप फ्लोटिंग कैंडल अपने घर को डेकुरेट करें और जैसे कि आप लोग जानते हैं अभी दिवाली आ रही है और हम लोग चाहते हैं कि हम अपने घर को बहुत ही सुन्दर बहुत ही प्यारा डेकुरेट करें चलिए हम शुरू करते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आप कोई सी भी ऐसे तीन चोटे-चोटे ग्लास लेलीजिए कि आप ग्लास में बनाना चाहरे हैं या कटोरी में भी आप बना सकते हैं लेकिन मेरे पास ये ग्लास है मैं ग्लास मैं आपको बताऊंगे प्लास्क का ऐसा लेजिए बना सकते हैं आपको बना सकते हैं आपको बना सकते हैं ये तेल है ये कोई सबी आप ले सकते हैं सरसो का तेल डाल रही हैं जो भी आप योज़ करते हैं आप वही ओल डाल सकते हैं तो इसमें हम डालेंगे बना सकते हैं झाल झाल तो यह देखिए मेरी एक कैंडल बिलकुल तयार हो गई है और कितनी प्यारी लग रही है तो आप ऐसी ही बहुत छोटी-छोटी चीजों से अपनी कैंडल्स को आप बहुत ही ब्यूटिफूल डेकॉरेट कर सकते हैं और बहुत ही कुछ इसमें ऐसा नहीं कि आपको बहुत एक्स्टा करना है या भार से मार्केट से लेकि आना है आप घर पे बहुत अराम से बनते हैं तो चलिए हम दूस्यों करना सकते हैं मती कि अपढ़ आपको आपको को कर बहुत ऑच्यों कर उना कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो देखिए मेरी कैंडल्स तयार हो गई हैं और कितनी ब्यूटिफल लग रही हैं अपने और पास से दिखाती हो इतनी प्यारी लग रही हैं तो इसी तरह आप भी अपने घर पे ऐसी ही कैंडल्स बनाके अपने घर को डेकोरेट करें दिवाली पे और आपको मेरा यह आइडिया पसंद आये तो इसको एक लाइक शेयर एंड सुस्क्राइब जरूर करें वीडियो को शेयर करें ताकि उन्हें भी इस दिवाली में एक मौका मिले अपने घर को सजाने का इसी तरीकर सथना झाल झाल